स्टूडेंट्स, हमारा आपका सिविक्स का चैप्टर डिस्कस हम कर रहे थे, what is democracy, why democracy, ये हम डिस्कस कर रहे थे ना। इसके बाद हमने देखो बैकग्राउंड प्रीवियस चैप्टर देखा था, मेजर एस्पेक्ट्स देखे, केस स्टडीज़ थी, then broader meaning of democracy देखा, ये सब हम देखेंगे, ठीक है। मीनिंग ऑफ Democracy देखा आपने, फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, फीचर्स देखे आपने, फीचर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, फेयर एंड फेयर इलेक्शन, ठीक है, each adult citizen have right to vote, सब। मेरिट्स ऑफ Democracy देखी, देन डीमेरिट्स ऑल्सो। फिर हमने कंपैरिज कंपैरिजन किया डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में कि क्या डिफरेंस है इन दोनों के अंदर, क्या कंपैरिजन किया, ओके। देन डायरेक्ट Democracy हमने देखी, ओके, कौन कौन सी कंट्रीज़ में है direct democracy, ancient Greek, Roman, India. Indirect जो कि India, France, USA. Case studies देखो, केस स्टडीज़ में हमने पाकिस्तान, चाइना, मैक्सिको ये हमने कर लिया था, ओके। अब हम करेंगे Saudi Arabia, Zimbabwe, Fiji, Sri Lanka. Pakistan आपने देखा मिलिट्री कोप हुआ, ओके। चाइना में आपने देखा कि एक ही पार्टी है, communist party, it means fair, free and fair election नहीं है वहाँ पे। मैक्सिको में भी सेम वही बात है, ठीक है। अब देखिए Saudi Arabia, Estonia, Fiji. Saudi Arabia, women do not have the right to vote. Saudi Arabia में वीमेंस को राइट टू वोट नहीं था, मतलब इट मीन्स उनके पास अधिकार नहीं था कि वो वोट दे सके। Estonia made its citizen rules in such a way that people belonging to Russian minority find it difficult to get the right to vote. Estonia made its citizens, Estonia ने अपने नागरिकों के लिए यह रूल बना दिया था एक तरीके का कि people belonging to Russian minority, कि जो रशियन माइनॉरिटी से अल्पसंख्यक से रिलेटेड है, बिलोंग करते हैं, find it difficult to get the right to vote. It means उनको भी राइट टू वोट बहुत ही मुश्किल से मिल पाता था रशियन माइनॉरिटी वालों को। इन फिजी, फिजी के अंदर the electoral system, electoral system होता है ना जो वोटिंग सिस्टम है, such that the vote of an indigenous Fiji has more value than that of an Indian Fijian. Fiji में क्या क्या हुआ था कि मतदान की जो सिस्टम है, जो व्यवस्था है, वो ऐसी बना रखी थी कि एक फिजी का वोट तो ज़्यादा वैल्यू का था और इंडियन वोट कम वैल्यू का था। इट मीन्स जो फिजी है उसके वोट की वैल्यू ज़्यादा और जो इंडियन है उसके वोट की वैल्यू कम। सिस्टम ऐसा बना रखा था, ठीक है। अब आपको फिर से कंपैरिजन करना है कि यहाँ पे Democracy का कौन सा एस्पेक्ट आ रहा है, ठीक है, कौन से एस्पेक्ट का वॉयलेशन यहाँ पे हो रहा है। Zimbabwe attain independence from white minority 1980। देखिए attain independence from white minority, it means सफ़ेद माइनॉरिटी को 1980 में क्या मिली, इंडिपेंडेंस।
Since then the country has been ruled by J N U P F, ये पार्टी का नाम है। The party led the freedom struggle, ये पार्टी है जे एन यू पी एफ जिसने इस स्ट्रगल को, इंडिपेंडेंस के स्ट्रगल को लेड किया था, लीड किया था। कौन सी पार्टी है? J N U P F. Leader का नाम है Robert Mugabe. Has been ruling the country since independence. जब तक इंडिपेंडेंस नहीं मिली, रोल, रॉबर्ट मुगाबे ने लीडर रूलिंग किया, कंट्री के ऊपर रूल किया। पार्टी आपको पहले ही पता है जे एन यू पी एफ जिसने स्ट्रगल में लीड किया था। Elections have been held regularly, always won ZANU. Elections होते हैं रेगुलरली, बट जीतती यही पार्टी है। प्रेसिडेंट इज पॉपुलर, जो राष्ट्रपति है वो पॉपुलर है, but uses unfair practices in elections. लेकिन इलेक्शन के अंदर, चुनाव के अंदर अनफेयर यूज होता है। It means free and fair election नहीं हो रहे हैं। यहाँ पे भी अनफेयर प्रैक्टिसेस, अनफेयर बातें हो रही हैं इलेक्शंस के अंदर। चेंज द कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दिया गया। And increase the power of president, और जो प्रेसिडेंट है उसकी पावर को इंक्रीज कर दिया गया, बढ़ा दिया गया। And makes him less accountable, और प्रेसिडेंट को लेस अकाउंटेबल, कम उत्तरदायी बना दिया गया। इट मीन्स वो अब जनता के प्रति ज़्यादा जवाबदेह नहीं है, अकाउंटेबल नहीं है। Opposition party workers harassed and disturbed, और जो अपोजिशन पार्टी, जो विरोधी पार्टी है, उनको हरासमेंट किया जाता था, ठीक है, एंड डिस्टर्ब्ड, और उनको डिस्टर्ब किया जाता था। Okay, it means opposition party वालों को प्रेशराइज किया जाता था, दबाया जाता था। TV and radio were controlled by government. TV और जो रेडियो इट मीन्स पूरी मीडिया को कंट्रोल किया जाता था गवर्नमेंट के through. And give only ruling party version, और टीवी और जो रेडियो है, इट मीन्स जो मीडिया है, प्रिंट मीडिया, वो भी सिर्फ रूलिंग पार्टी वर्जन ही बता सकती थी, उसके अपोजिशन कुछ नहीं बोल सकते थे। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट का कंट्रोल था उनके ऊपर। तो आपको बताना है कि यह क्या Democracy कैसी हुई फिर। There are independent newspapers, newspapers थे वहाँ पे इंडिपेंडेंट, बट लेकिन the government harasses the journalist who go against this. अगर जो इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर थे वो अपने अनुसार फेयर न्यूज़ छाप देते थे तो गवर्नमेंट, सरकार उनको हरास करती थी, परेशान करती थी उन जर्नलिस्ट को, उन पत्रकारों को जो उनके खिलाफ जाते थे। The government has ignored some court judgments, और द गवर्नमेंट जो है वो जो कोर्ट ने अगर कोई जजमेंट दिया है, अगर न्यायालय ने कोई न्याय किया है, कोई फैसला किया है, तो गवर्नमेंट उसको इग्नोर कर देती थी। एंड वेंट अगेंस्ट इट, और उस कोर्ट के फैसले के खिलाफ जाती थी। एंड हैज़ प्रेशराइज जजेस, और जजेस को भी प्रेशराइज करती थी। क्या इंडिया में भी ऐसा है? तो आपको भी देखना है कि कौन सा जो एस्पेक्ट है Democracy का वो वायलेट हो रहा है, आपको खुद से दिमाग लगाना है। ओके, आगे try to find out on which aspects are violated in democracy and which are preserve. अब आपको फाइंड आउट करना है कि कौन से एस्पेक्ट्स हैं Democracy को जिनका वॉयलेशन हो रहा है, हनन किया जा रहा है, और कौन से हैं जो प्रिजर्व है, संरक्षित है। भूटान किंग, भूटान की बात हो रही है जो कि जस्ट इंडिया के टच में है। King declare that in future, king ने डिक्लेयर किया कि फ्यूचर में he will be guided by the advice given to him by elected representatives. Bhutan के किंग ने डिक्लेरेशन दिया कि फ्यूचर के अंदर जो उनको एडवाइस दी जाएगी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के द्वारा, जो उनको गाइड किया जाएगा उन्हीं बेस पे वो रूल बनाएगा, ठीक है। फ्यूचर में he will be guided by the advice given to him by elected representatives. Elected representatives it mean जनता ने इलेक्ट किया है, तो उन्हीं के बेस पे वो गाइडेड होंगे और चलेंगे आगे। श्रीलंका में many Tamil workers migrated from India were not given to the right to vote. Sri Lanka में जो तमिल वर्कर्स थे, इट मीन जो तमिलनाडु से migrated from India, it mean जो हमारे तमिलनाडु से गए थे, उनको श्रीलंका में राइट टू वोट नहीं दिया गया। सिर्फ सिंगलियों को राइट टू वोट था, तमिल वर्कर्स को राइट टू वोट नहीं दिया गया श्रीलंका के अंदर। नेपाल किंग, नेपाल में आप जानते हो मोनार्की है। King impose a ban on political gatherings, demonstrations and rallying. जो वहाँ के राजा थे उन्होंने बैन लगा दिया पॉलिटिकल गैदरिंग, जो राजनीतिक गैदरिंग होती थी एक साथ, उनको बैन कर दिया कि कोई जितने भी राजनीतिक पार्टीज एक साथ इकट्ठा नहीं होंगी। डिमोन्स्ट्रेशंस जो ये जुलूस निकाले जाते हैं, कोई जुलूस नहीं निकलेगा, कोई रैली नहीं निकलेगी, इन सबको राजा ने बैन कर दिया। Bihar, the Indian Supreme Court held that the dissolution of Bihar Assembly was unconstitutional. Bihar में जो हमारा इंडियन सुप्रीम कोर्ट है, जो हमारा सर्वोच्च न्यायालय है, उसने डिजोल्व कर दिया बिहार असेंबली को कि वॉज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, कि ये असंवैधानिक है। Bangladesh, political parties agreed that, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज थी, राजनीतिक पार्टियाँ एग्रीड, एग्री थी, सहमत थी दैट की a neutral government should rule the country at the times of elections, कि एक न्यूट्रल गवर्नमेंट जो किसी का पक्ष ना ले वो रूल करे कंट्री को at the times of elections, elections के टाइम से। Major decisions by elected members, one person one vote and one value, respect for rights, rule of law, free and fair. ये यहाँ आपको मैच करने के लिए आएगा कि श्रीलंका में क्या हुआ, बांग्लादेश में किंग ऑफ भूटान, जो अभी हमने पढ़ा उनके साथ ये मैचिंग आती है, आपके, अ, एक्सरसाइज में भी है। अब हम देखेंगे broader meaning of democracy. Okay, on this chapter we understood that the meaning of democracy in a limited and restrictive sense. इस चैप्टर में हमने Democracy के जो मीनिंग को समझा वो लिमिटेड मैनर में समझा और डिस्क्रिप्टिव सेंस में।
We have understood democracy is a form of government. हमने देखा कि Democracy जो है वो एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। The most common form that, और सबसे मोस्ट कॉमन फॉर्म कौन सा है कि that democracy takes in our times is that of a representative democracy, कि Democracy अपना टाइम्स टेक कर लेती है एक रिप्रेजेंटेटिव Democracy के अंदर, ठीक है, एक उत्तरदायित्वपूर्ण प्रतिनिधित्वपूर्ण लोकतंत्र में। In the countries we call democracy all the people do not rule. In the countries we call democracy we all the people do not rule. Countries के अंदर हम उनको Democracy कहते हैं जहाँ पे पीपल रूल नहीं करते। A majority is allowed to take decisions on behalf of all the people. It means people rule नहीं करेंगे लेकिन मेजोरिटी रूल करेगी टू टेक डिसीजंस, उनको हम अलाउ करते हैं डिसीजंस लेने के लिए on behalf of all the peoples. हम सब लोगों के बिहाफ में हम जिनको इलेक्ट करते हैं, जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, जो मेजोरिटी होती है, उसको हम अलाउ करते हैं डिसीजंस लेने के लिए हमारे बिहाफ के ऊपर। Even majority does not rule directly, क्योंकि जो मेजोरिटी है, जो बहुमत है, वो डायरेक्टली रूल नहीं कर सकता क्योंकि पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा हो जाती है। In democracy majority of people rule through their elected representatives. Why? एक क्वेश्चन बनता है कि Democracy के अंदर जो पीपल्स की जो मेजोरिटी है वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव क्यों उनके थ्रू काम करते हैं, कि जो पीपल्स रूल करते हैं इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू, क्यों ऐसा क्यों है, वो खुद से रूल क्यों नहीं करते मेजोरिटी? तो इसका आंसर है modern democracies involve such a large number of people. आधुनिक लोकतंत्र के अंदर लार्ज नंबर ऑफ पीपल, बहुत बड़ी संख्या में लोग आते हैं, that is physically impossible for them to sit together and take a collective decision. देखो इतनी बड़ी पॉपुलेशन, इतने ज़्यादा लोग अगर एक साथ आएँगे तो ये फिजिकल इम्पॉसिबल है, शारीरिक रूप से इम्पॉसिबल है कि टू सिट टुगेदर, कि वो सब एक साथ बैठ पाएँ और एक साथ कोलेक्टिव डिसीजन, एक सामूहिक वो निर्णय ले पाएँ। इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है 130 करोड़, तो उसमें से इतने ज़्यादा लोग एक डिसीजन के ऊपर कभी भी सहमत हो ही नहीं सकते, कभी भी कंसेंट उनकी हो ही नहीं सकती, और ना ही सभी एक साथ फिजिकली बैठ सकते हैं। कभी किसी को कोई प्रॉब्लम होगी, कभी किसी को कोई प्रॉब्लम होगी, तो एक साथ भी सिट नहीं कर सकते। इवन if they could, अगर वो ऐसा कर भी लेते हैं, the citizen does not have the time. मान लो आ भी गए, बैठ भी गए, लेकिन citizen does not have the time, उनके पास इतना टाइम नहीं होता, द डिजायर उनकी इच्छा भी नहीं होती, और द स्किल्स, और कुछ इतनी स्किल भी नहीं होती कि to take part in all the decisions, कि वो सभी डिसीजंस के ऊपर टेक पार्ट करे सभी डिसीजंस में। किसी के पास टाइम नहीं होता, किसी की कुछ की डिजायर विश ही नहीं होती आने की, किसी के पास स्किल्स नहीं होती, ठीक है।
Aims of good democracy. अब जो एक अच्छी Democracy है उसके क्या एम्स हैं, क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, हम देखेंगे। True democracy will come to this country only when no one goes hungry to bed. True democracy वही है एक कंट्री के लिए, वही होगी व्हेन जब no one goes hungry to bed, कोई भूखा बेड पर ना सोए, इट मीन्स रात को कोई भूखा ना सोए। In a democracy every citizen must be able to play equal role in decision making. एक लोकतंत्र के अंदर एवरी सिटीजन, प्रत्येक नागरिक, मस्ट बी एबल योग्य हो to play equal role in the decision making. It means एक लोकतंत्र के अंदर प्रत्येक नागरिक का इक्वल रोल हो डिसीजन मेकिंग के अंदर, जो निर्णय लिए जाते हैं उसमें सभी नागरिकों को समान एबल रोल प्ले करें सभी। For this you don't need just an equal right to vote. इसके लिए आपको सिर्फ राइट टू वोट की आवश्यकता नहीं है। Every citizen needs to have equal information. ऐसा नहीं है कि सिर्फ राइट टू वोट होगा तभी आप इक्वल पार्टिसिपेशन करोगे, नो। इसके अतिरिक्त टू हैव इक्वल इंफॉर्मेशन, कि आपके पास समान इंफॉर्मेशन हो, सारी सूचनाएँ हो कि देश में कहाँ क्या चल रहा है, बेसिक एजुकेशन हो आपके पास, इक्वल रिसोर्सेज हो आपके पास, समान संसाधन हो, and a lot of commitment हो। Okay, thank you so much. Now आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया। कुछ क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हो। Thank you.